Hello friends, welcome back to our YouTube channel exam dose. मैं प्रवीण कुमार आपका स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, लास्ट वीडियो में हम Ancient history पढ़ रहे थे और Ancient history में हमने देखा था कि भारत पर किस प्रकार से विदेशी आक्रमणों के क्रम में विदेशी आक्रमण होते हैं, जिसमें कि सबसे पहला विदेशी आक्रमण जो है ईरानियों द्वारा किया जाता है। उसके बाद यूनानी आक्रमण होते हैं और यूनान को हम नाम से जानते हैं मकदूनिया के से। तो आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि मकदूनिया या फिर जो यूनानी आक्रमण थे वह भारत पर हुए तो क्या-क्या उनसे बदलाव हुए और क्या जो हम सबसे इसमें यूनानी आक्रमणों के क्रम में एक चीज़ जो हम सबसे पहले सीखेंगे या फिर देखेंगे वह है कि जिस सिकंदर को जिस सिकंदर को दुनिया महान बताती है वह एक यूनानी शासक था। तो आज हम देखेंगे क्या सिकंदर महान था या फिर था क्रूर शासक। तो आइए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ पृष्ठभूमि में कि जिस प्रकार से भारत में मगध साम्राज्य का उदय हो रहा था, तो जिस प्रकार से भारत में मगध साम्राज्य अपना विस्तार कर रहा था, उसी प्रकार से पश्चिमी प्रांतों में ईरान और यूनान अपना साम्राज्य विस्तार कर रहे होते हैं। तो ईरानिया ईरानी जो थे वह पहले विस्तार कर रहे होते हैं क्योंकि उनका जो साम्राज्य है वो हमने देखा था 560 बीसी में ही शुरू हो जाता है। लेकिन यूनान में जब शासक आते हैं, मतलब कहा जाए तो जब शक्तिशाली शासक आते हैं तो वह आते हैं फिलिप, और फिलिप के बाद आता है उसका पुत्र सिकंदर। तो इनका जो है वह 359 बीसी में शुरू होता है कार्यक्रम, किसका? यूनानियों का। ईरानी अपना पहले ही जो साम्राज्य विस्तार था वह कर चुके थे। तो ऐसे में होता क्या है, ईरान और यूनान जो हैं आपस में टकराव की स्थिति में आ जाते हैं। ईरान और यूनान आपस में एक कड़े प्रतिद्वंदी होते हैं और एक दूसरे के बहुत बड़े दुश्मन। तो जैसा कि हम देखते आ रहे हैं, इतिहास जो है हमारे यहाँ लिखना बाद में शुरू हुआ था, तो इतिहास पर जो झलक जाती है वह जो पश्चिमी देश हैं उन्हीं की झलक जाती है। तो पश्चिमी देशों ने अपना इतिहास अपने तरीके से लिखा है और उनके ही जो लेखक थे बाद में, जैसे आज हम पढ़ेंगे कि यूनानी जो शासक थे उनमें सिकंदर था और एक था सेल्यूकस निकेटर, जिसको के सिकंदर छोड़ के चला गया था। हालांकि मैं यह वीडियो में आपको बाद में बताऊंगा। तो उसके भी जो साम्राज्य में जो राज्य रा, राज्य था उसमें रहता था मेगस्थनीज। तो इतिहास मेगस्थनीज ने भी लिखा है अपनी पुस्तक इंडिका में। तो इन्होंने इतिहास को अपने ढंग से बताया है। तो चलिए वही हम शुरू करते हैं। तो हम जिस प्रकार से देखते हैं कि पहला जो सफल आक्रमण होता है ईरानियों द्वारा भारत पर वह होता है 516 बीसी में। और जब 516 बीसी में पहला सफल आक्रमण होता है तो ऐसे में क्या होता है, ईरान जो था, ईरान का शासक दारा प्रथम, तो डेरियस प्रथम या दारा प्रथम जो है, जो गांधार क्षेत्र था उसको जीत लेता है और अपने साम्राज्य के कुल 28 प्रांतों में से 20वां प्रांत जो है गांधार क्षेत्र को बनाता है।
तो जब गांधार क्षेत्र को अपना बीसवां प्रांत बनाता है तो यहाँ से इतनी मात्रा में मुद्रा जो है प्राप्त होती थी, जिसको कहा गया है कि 360 टैलेंट मुद्रा जो है यहाँ से प्राप्त होती थी। यह एक क्या था, एक तिहाई था पूरे 28 प्रांतों से मिलने वाला राजस्व के। तो ऐसे में होता क्या है, अब नज़र जब यहाँ से इतना टैलेंट सोना या फिर मुद्रा जो है 360 टैलेंट प्राप्त हो रही है, तो ऐसे में नज़र ईरान और ईरान के बाद जो यूनान थे, यूनानी या फिर उनको कहें हम मकदूनियाई, तो मकदूनियाई शासकों की भी भारत पर जाती है। तो ऐसा नहीं था कि सिर्फ साम्राज्य विस्तार के चक्कर में वो लगे हुए थे, भाई जो भारत था वो तो सोने की चिड़िया था, तो यहाँ से इतनी मुद्रा प्राप्त होती थी, तो ऐसे में उनकी नज़र भारत पर भी चली जाती है। तो ईरानी और यूनानी आपस में एक दूसरे के कड़े प्रतिद्वंदी थे और यहाँ तक कि कहा जाता है जो सिकंदर था उसने ईरान पर विजय प्राप्त कर ली थी। तो ईरान पर विजय प्राप्त कर ली थी और विजय में भी इतनी बर्बरता दिखाई थी कि वह औरतों को उठाकर ले जाता था और जो बच्चे थे उनको तलवार की नोक पर काट देता था। तो यहाँ से यह क्रूरता का साफ पता चलता है। जो ईरानी लेखक हैं, ईरानी लेखक सिकंदर के बारे में कभी नहीं लिखते कि सिकंदर एक महान शासक था। उन्होंने जहाँ भी लिखा है उसमें यही लिखा गया है कि सिकंदर एक क्रूर और अत्यंत बर्बर शासक रहा था। तो चलो दोस्तों, अब हम शुरू करते हैं यूनानी साम्राज्य के बारे में। तो यूनानी साम्राज्य व आक्रमण की मैं बात करूं तो 359 ईसा पूर्व में या तीन सौ उनसठ बीसी में जो यूनान था, यूनान का शासक बनता है फिलिप द्वितीय। तो यूनान का शासक फिलिप द्वितीय बनता है और वह अपने साम्राज्य विस्तार में लग जाता है। हालांकि उसने कई राज्यों को जीत लिया था, लेकिन 345 या 46 में जो फिलिप द्वितीय था उसकी मृत्यु हो जाती है। तो इसकी मृत्यु के पीछे भी जब 345 या 346 ईसा पूर्व में फिलिप की हत्या हो जाती है तो इसमें भी यह बताया गया है कि जो फिलिप था वह कहीं बाहर विदेश में मिस्र राज्य में जीत के लिए गया था और वहाँ पर वापस लौटते समय यहाँ इसको एक स्त्री से प्यार हो जाता है। इसी के चक्कर में जो सिकंदर था और सिकंदर की माँ को ये लगता है कि अब जो बच्चा पैदा होगा वह उसका उत्तराधिकारी होता होगा। तो ऐसे में सिकंदर जो है अपनी माँ को मामा के घर छोड़कर आ जाता है और वहीं से इन्हीं की सहायता से, अपनी माँ की सहायता से इसको जहर दिला देता है, जिसकी वजह से फिलिप द्वितीय की जो है मृत्यु हो जाती है। तो ऐसा था क्रूर सिकंदर। बात करें हम तो फिलिप की जब मृत्यु हो जाती है तो मात्र 20 वर्ष की आयु में सिकंदर जो उसका पुत्र था वह शासक बन जाता है। और जब शासक बनता है तो वह अपने कई भाइयों की भी हत्या कर देता है और हत्या करने के बाद वह राजगद्दी पर बैठता है। तो चलिए जो भी रहा हो, लेकिन 20 वर्ष की आयु में सिकंदर जो है शासक पर बैठ जाता है। लेकिन सिकंदर जो था उसको शिक्षा दीक्षा दी थी उसके गुरु अरस्तु ने। तो सिकंदर को शिक्षा दीक्षा उसके गुरु जो है अरस्तु ने दी थी और अरस्तु ने इसके कई कार्यों में इसकी प्रोत्साहन करता था और इसका हर जगह उसने साथ दिया था। किसने? सिकंदर के गुरु अरस्तु ने। यहीं से अरस्तु से ही सिकंदर अरस्तु द्वारा ही, अरस्तु के माध्यम से ही यह क्या करता है, राज्यपाट को बढ़ाने की कोशिश करता है और इनका आशीर्वाद प्राप्त करते हुए विश्व विजेता बनने का सपना लिए सिकंदर चढ़ाई कर देता है। तो यहाँ से सिकंदर सोचता है विश्व विजेता बनने के सपने लिए। तो मात्र 20 वर्ष की आयु में ये सिकंदर क्या करता है, मिस्र जैसे देश को, इराक और ईरान, जिसको के बाद में चलकर ईरान को भी हत्या लेता है। तो मोस्टली जो भाग था विश्व का उस पर सिकंदर जो है अपना कब्जा कर लेता है। सिकंदर के पास एक विशाल सेना थी और ऐसे में सिकंदर ने जब इस आधी सी दुनिया को जीत लिया, इसीलिए इसको कहा जाता है कि सिकंदर एक महान शासक था। ऐसे में क्या करता है, जब 331 ईसा पूर्व में सिकंदर, मैंने लास्ट वीडियो में आपको बताया था कि गागा मेला का एक युद्ध होता है, क्योंकि ईरान जो ईरान कहें या फिर कहें तो फारस और ये जो यूनान है और मकदूनिया कहें तो इन दोनों में आपस में कड़े प्रतिद्वंदी होते हैं। तो 331 ईसा पूर्व में सिकंदर दारा प्रथम जो था ईरानी शासक, उस पर आक्रमण कर देता है और ईरान को अपने कब्जे में ले लेता है। इस प्रकार से ईरान, मिस्र आदि देशों को, इराक जैसे देशों को यहाँ पर सिकंदर का आधिपत्य स्थापित हो जाता है। तो हम अभी डिस्कस ऑलरेडी कर ही चुके थे कि जिस प्रकार से 360 टैलेंट गांधार से जाता था, तो अब नज़र उसकी पड़ती है किसकी, सिकंदर की भारत पर, और यह भारत पर चढ़ाई कर देता है। तो जब सिकंदर अपना विश्व विजेता सपना लिए हुए आता है तो भारत के पश्चिमोत्तर प्रांत में हिंदू कुश पर्वत से एक खैबर दर्रा होता है। तो हिंदू कुश पर्वत होता है और वहीं पर होता है खैबर दर्रा। उस दर्रे को पार करते हुए पश्चिमोत्तर प्रांत में जो है सिकंदर प्रवेश कर जाता है। तो क्योंकि आज जो है भारत और पाकिस्तान दोनों अलग हो गए हैं, तो उस समय पर पाकिस्तान जो है भारत का ही हिस्सा हुआ करता था। तो ऐसे में सिकंदर जो पाकिस्तान वाले इलाके हैं वहाँ पर अटैक कर देता है। हम बात करें तो यह 326 ईसा पूर्व में सिकंदर भारत में प्रवेश करता है। किससे? हिंदू कुश दर्रा जो है, हिंदू कुश पर्वत का खैबर दर्रा पार करते हुए, और आकर पश्चिमोत्तर प्रांत को जीत लेता है। जब पश्चिमोत्तर प्रांत को जीत लेता है तो अपनी जीत के क्रम में सिकंदर आगे बढ़ता है और आगे बढ़ता है तो इसका जो आ, सामना होता है वह होता है राजा आम्भी से। तो जो राजा आम्भी थे वह तक्षशिला के शासक हुआ करते थे और तक्षशिला के शासक राजा आम्भी से सिकंदर का मुकाबला होता है। तो जब इन दोनों का मुकाबला होता है तो आम्भी जो है पहले ही आत्मसमर्पण कर देता है और युद्ध नहीं लड़ना चाहता। तो ऐसे में आम्भी ऑलरेडी आत्मसमर्पण कर देता है और युद्ध नहीं लड़ता है, तो जो तक्षशिला का शासन था वहाँ पर भी आधिपत्य अब किसका हो जाता है, सिकंदर का हो जाता है। अपनी जीत के क्रम में सिकंदर आगे बढ़ता है और आगे बढ़ते हुए पंजाब प्रांत में आ जाता है। जब पंजाब प्रांत में सिकंदर आता है तो वहाँ देखता है कि पंजाब में जो शासक थे वह थे राजा पौरुष, जिनको हम पुरु के नाम से भी जानते हैं। तो पंजाब के राजा शासक होते थे पौरुष। तो पौरुष यहाँ क्या करता है, जिस प्रकार से तक्षशिला का शासक आम्भी जो था वह आत्मसमर्पण कर देता है, लेकिन पौरुष इतने शक्तिशाली और बहादुर थे कि यह आत्मसमर्पण न करते हुए इन्होंने युद्ध में लड़ना जो है वह उचित समझा और यह सिकंदर के साथ होता है युद्ध। तो जो राजा आम्भी थे पंजाब प्रांत के, इनका जो शासन था वह था चिनाब और झेलम नदी के बीच में। तो चिनाब और झेलम नदी के बीच में राजा पोरस का राज्य होता था। तो यहाँ पर जब वो सिकंदर आक्रमण कर देता है तो ऐसा बताया जाता है, आ, आ, मतलब कई इतिहासकार बोलते हैं कि ये जो है पाकिस्तान वाले इलाके से ही वापस लौट गया था सिकंदर और कभी सिकंदर ने भारत पर आक्रमण ही नहीं किया। लेकिन खैर जो भी हो, तो यहाँ पर पता चलता है कि पंजाब प्रांत के जो शासक पोरस थे उनके बीच में और सिकंदर के बीच में युद्ध होता है, जिसमें कि सिकंदर की जीत हो जाती है। तो सिकंदर की जीत हो जाती है। हालांकि एक भीषण युद्ध इनके बीच में होता है, बहुत सारी सेना का कत्लेआम होता है, मारी जाती है। तो ऐसे में जो भीषण युद्ध होता है, लेकिन जब सिकंदर जीत जाता है तो सिकंदर जो राजा पोरस थे उनकी बहादुरी देखकर उनके कुछ राज्यों को वापस राजा पोरस को दे देता है। और इनके बीच में एक संधि होती है कि आगे का जो युद्ध हम लड़ेंगे भारत में उसमें हमारा साथ दोगे। तो यहाँ से इसको मिलता है आम्भी का साथ और आगे मिल जाता है राजा पोरस का साथ। तो जब राजा पोरस का साथ मिल जाता है तो सिकंदर अपनी सेना को आगे बढ़ाना चाहता है, लेकिन उसको यह पता होता है जो राजा सिकंदर, सिकंदर महान जो था उसकी सेना यहाँ से आगे बढ़ने के लिए मना कर देती है और सेना बोलती है कि ब्यास नदी को हम पार नहीं करेंगे। उसके पीछे राजन रीजन ये भी था क्योंकि जिस प्रकार से इसने पश्चिमोत्तर भारत में विजय प्राप्त की थी तो यहाँ के राजा छोटे-छोटे राजा होते थे और छोटे-छोटे राजा होते थे और आपस में गठबंधन था नहीं, तो ऐसे में इजीली यहाँ जीत लिया था। लेकिन उसको यह अंदाज़ा लग चुका था कि जिस प्रकार से राजा पोरस ने एक छोटे से युद्ध में इतना नरसंहार हुआ है, तो आगे जो मगध एक शक्तिशाली साम्राज्य है जहाँ का क्या राजा ऑलरेडी क्रूर शासक घनानंद था। तो घनानंद जो था वह एक क्रूर शासक था और वह अपनी क्रूरता के लिए पहले से ही प्रसिद्ध था। तो अब जो सिकंदर की सेना है वह पहले से सोचती है कि भाई जब यहाँ ऐसा हुआ है तो वहाँ चलकर जब इतने क्रूर शासक से हम करेंगे तो हमारा क्या हाल होगा। तो सबसे पहला रीजन तो ये था कि क्यों सिकंदर की सेना जो है आगे बढ़ने से मना कर देती है। दूसरा रीजन ये था कि जब सिकंदर 326 ईसा पूर्व में निकला था और 325 ईसा पूर्व तक लगभग 19 महीने तक भारत में रहता है, तो इतने लंबे समय तक जो सिकंदर की सेना थी वह अपने घर वालों से दूर थी, तो घर वालों की भी याद सता रही थी, साथ में सेना जो है बुरी तरह से थक चुकी थी और उन, उनका आत्म जो आत्म मनोबल था वह तो ऑलरेडी टूट चुका था। कैसे? पोरस की लड़ाई देखकर। तो ऐसे में जो सिकंदर की सेनाएं आगे बढ़ने से मना कर देती है और वहीं से सिकंदर वापस होने लगता है। तो आप यहाँ से एक चीज़ से अंदाज़ा लगा सकते हो कि सिकंदर जब इतना क्रूर शासक था कि उसने अपने भाइयों को नहीं छोड़ा, ईरान के शासक को भी मार दिया था, बच्चे औरत सबको कत्लेआम कर देता था। तो यहाँ बताते तो हैं कि यहाँ पर राजा जो पोरस था वह हार गया था। तो अगर यहाँ से हम यहाँ देखा जाए, इतिहास को अलग से देखें, तो क्या आपको लगता है कि सिकंदर यहाँ तक प्रवेश कर पाया होगा? नहीं।
क्योंकि अगर सिकंदर ने यहाँ तक प्रवेश किया है और यहाँ पर जब वो जीता है, सिकंदर ने जीता है, तो क्या राजा पोरस के साथ उसने कैसा व्यवहार किया होना चाहिए था? राजा पोरस जो था उसको भी मार देना चाहिए था। हालांकि इतिहास जो है यूनानियों के और पश्चिमी जो इतिहासकार हैं उनको ज़्यादा मानता है, तो ऐसा माना जाता है कि जो युद्ध हुआ था जिसमें कि सिकंदर जीत गया था। और यहाँ ये भी बताया जाता है कि जब सिकंदर जीत जाता है तो राजा पोरस से पूछता है, बोलो आपके साथ में कैसा व्यवहार किया जाए। तो ये उक्ति आपने सुनी होगी कि राजा पोरस कहते हैं कि एक राजा जैसा दूसरे राजा के साथ व्यवहार करता है वो व्यवहार किया जाए। तो बाद में जो है जो राजा पोरस थे उसको छोड़ देता है ये। हालांकि यहाँ से इनकी सेना जो है 19 माह तक रहते हुए थक जाती है और यह घर वापसी करने लगती है। तो 325 ईसा पूर्व में, माफ़ कीजिएगा, जब 325 ईसा पूर्व में घर वापसी करती है तो सिकंदर अपनी सेना को दो टुकड़ियों में बांट देता है, जिनमें से एक टुकड़ी जो थी वह थल सेना के मार्ग से जाएगी और दूसरी जो थी वह जल सेना के मार्ग, जल मार्ग से जाएगी। मतलब थल सेना जो है रास्ते जाएगी थल के, और दूसरी जो है जल सेना जो थी जल के रास्ते से वापस जाएगी। तो जो थल सेना थी उसका जो हेड जो बनकर जाता है वह खुद उसका सिकंदर जो है स्वयं लेकर जाता है थल सेना को, और जो जल सेना थी उसको लेके जाता है उसका जो उसका राजदूत कहे कहें या फिर सेनापति कहें, वह लेके जाता है निर्याकस। तो यहाँ पर जो सेना है दो टुकड़ियों में बढ़ जाती है, एक का नेतृत्व करते हैं स्वयं सिकंदर, वह थी थल सेना, और दूसरी जो सेना थी जल सेना, जल मार्ग से जल सेना, उसका जो वो करते हैं वो करते हैं आपके निर्याकस। तो ये दो सेनाएं दो अलग अलग टुकड़ियों में जाने लगती हैं। जब थल सेना के नेतृत्व करते हुए सिकंदर वापस लौट रहा होता है तो वहाँ बताते हैं कि फिर जाटों से भी युद्ध हुआ था। खैर जो भी रहा हो, आगे चलकर होता है कि जब यह वापस लौट रहा होता है तो बीच में बीमार पड़ जाता है सिकंदर, उसको बुखार आ जाता है और बेबीलोन नामक जगह थी वहाँ पर 325 ईस्वी ईसा पूर्व में ही इसकी मृत्यु हो जाती है। तो 325 ईसा पूर्व में सिकंदर की मृत्यु हो जाती है। और बताते हैं यहाँ पर एक स्टोरी है कि जो सिकंदर जो है दोनों हाथ खुले हुए था जब उसको कब्र में डाल रहे थे, तो ऐसा इसलिए नहीं था कि उसके दोनों हाथ क्यों खुले हुए थे, तो क्योंकि सिकंदर ने ही कहा था कि जब मैं मरूं तो मेरे दोनों हाथों दोनों हाथ जो हैं ऐसे खुले हों जिससे कि दुनिया को ये पता चल जाए कि मैंने पूरे विश्व पे एक तरह से जो है राज किया, विश्व विजेता कहलाया, लेकिन मैं जो जा रहा हूँ वह दोनों हाथ खाली हैं, इसका मतलब कि खाली हाथ लेकर जा रहा हूँ, ना तो कुछ लेकर आया था और ना कुछ लेकर जा रहा हूँ। अब बात करेंगे कि यहाँ पर जो है सिकंदर की कहानी समाप्त हो जाती है और यह था यूनानी आक्रमण। तो अब हम बात करेंगे कि यूनानी आक्रमण जो था उसके प्रभाव भारत पर क्या-क्या पड़े। तो जिस प्रकार से लास्ट वीडियो में हमने पढ़ा था कि ईरानी आक्रमण के क्या-क्या प्रभाव हुए, क्योंकि कोई भी हो, चाहे युद्ध हो या कुछ भी हो, जब दो देश आपस में मिलते हैं तो एक दूसरे की संस्कृति, कला यह आपस में शेयर होती हैं। तो ईरानी आक्रमण में हमने देखा था। अब हम बात करें यूनानी आक्रमण में, तो यूनानी आक्रमण जिस प्रकार से ईरानी आक्रमण में खरोष्टी लिपि का जन्म होता है, इस प्रकार से यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर जो यूनानी लेख, जो यूनानी आक्रमण की वजह से एक नए उसका जन्म होता है और वह कहलाता है गांधार, गांधार शैली। तो यूनानी आक्रमण की वजह से गांधार शैली का विकसित होती है और गांधार जो शैली थी उसके ऊपर एक अपोलो देवता होते थे यूनान के, तो यूनानी देवता अपोलो के भी चित्र देखने को मिलते हैं। तो यहाँ से प्रश्न बहुत बार पूछा गया है कि यूनानी आक्रमण की देन क्या थी, तो वह थी गांधार शैली, और ईरानी आक्रमण जो था उसकी देन थी खरोष्टी लिपि। नेक्स्ट बात करें तो सिकंदर ने जीत के लिए एक निकैया शहर बसाया था। तो भारत में एक निकैया शहर बताया था और निकैया का शाब्दिक अर्थ होता है विजेता। तो अपनी जीत के उपलक्ष्य में एक निकैया शहर सिकंदर ने बसाया था। साथ ही एक बहुकैफला, बहुकैफला जो शहर है यह बसाया था और बहुकैफला सिकंदर के प्रिय घोड़े का नाम था जो कि राजा पोरस से युद्ध करते समय मारा जाता है। तो उस अपने प्रिय घोड़े के नाम पर एक शहर बहुकैफला बसाया था। तो निकैया जीत के उपलक्ष्य में और बहुकैफला, बहुकैफला अपने घोड़े के नाम पर। और साथ ही सीमा प्रांत से बाहर एक सिकंदरिया शहर इसने बसाया था। तो यह जो सिकंदरिया शहर था यह पाकिस्तान में पड़ता है। तो फिलहाल का जो पाकिस्तान है उसमें एक सिकंदरिया शहर है जो कि सीमा प्रांत से बाहर बसाया था। यहीं से हम बता, पता कर पाते हैं कि यहीं से जो है सिकंदर लौट गया था। ऐसा नहीं था कि ये जो था कि यहाँ तक सिकंदर आया, हाइड्रोस्पीसीज का युद्ध हुआ या ऐसा हुआ। हालांकि इतिहासकार यह बताते हैं कि जो शासक पोरस के साथ भी इसका युद्ध हुआ था। अब बात करें तो जिस प्रकार से हमने देखा था कि भारत के पश्चिमोत्तर प्रांतों में छोटे-छोटे राजा थे, मध्य देश के राजा हुए, तक्षशिला के हुए, आम्बी के हुए या फिर गांधार क्षेत्र के हुए, तो ऐसे ऐसे शासक जो थे इन पर जीत हासिल करना बहुत आसान था। तो बाद में चलकर जब देखेंगे हम गुप्त साम्राज्य नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे, सॉरी मौर्य साम्राज्य जो है हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे, तो मौर्य साम्राज्य का इस चीज़ों पर भी ध्यान जाता है और वह देखते हैं कि ये जो पश्चिमोत्तर प्रांत है इसको संगठित करना बहुत ज़रूरी है। तो ऐसे में जो भारत का एकीकरण है यह भी then है किसकी, यूनानी आक्रमण की। और नए मार्गों का पता जो है इन आक्रमणों की वजह से चलता है, जिसकी वजह से पश्चिमी देशों के साथ व्यापार भी बढ़ जाता है। तो नए मार्गों का पता चलता है और इतिहास को लिखने में, इतिहास को लिपिबद्ध तरीके से लिखने में भी बहुत सहायता मिलती है यूनानी आक्रमण की वजह से, क्योंकि यूनान का जो आक्रमण हुआ था जिसमें कि जब यूनानी जो सिकंदर था वह कुछ क्षेत्रों को, जो राजा पोरस से कुछ क्षेत्र जीत लेता है, तो जब राजा पोरस से कुछ क्षेत्र जीत लेता है तो उन जीते हुए क्षेत्रों पर अपने सेनापति सेल्यूकस निकेटर को छोड़कर चला जाता है। जब वह वापस लौट रहा होता है तब वह अपने सेनापति सेल्यूकस निकेटर को छोड़कर चला जाता है और यह सेल्यूकस निकेटर जो था वह राज करता रहता है, जिसको के बाद में मौर्य साम्राज्य में चंद्रगुप्त मौर्य द्वारा पराजित, पराजित कर दिया जाता है। तो इस सेल्यूकस निकेटर के दरबार में ही एक कवि रहता था या फिर कहें तो इतिहासकार रहता था, वह था मेगस्थनीज। तो मेगस्थनीज रहता था, तो मेगस्थनीज ने भी इतिहास लिखा है। तो अपने यूनानी शासक को एक अव्वल दर्जे का बताने के लिए जो पश्चिमी, पश्चिमी देश हैं वह सिकंदर को महान बताते हैं। हालांकि चीन, भारत और हम साथ में बात करें ईरान की, तो इन्होंने आ, सिकंदर को कभी महान नहीं बताया। यह सब सिकंदर को एक क्रूर शासक के रूप में ही देखते हैं जो कि स्त्री बच्चों तक को नहीं छोड़ता था। तो यहाँ से मेगस्थनीज जो था उसकी वजह से भी इतिहास को लिपिबद्ध तरीके से लिखने में सहायता मिलती है या फिर क्रमबद्ध तरीके से लिखने में सहायता मिलती है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको भारत पर यूनानी आक्रमण जो है समझ में आया होगा। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। Thank you.